हेलो स्टूडेंट्स, आज हम रिवाइज करेंगे chapter number one real numbers. तो उसके लिए फर्स्ट क्वेश्चन जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is decimal expansion of a fraction number, let it be 17 by 8। हमें चेक करना है कि ये टर्मिनेटिंग होगा या नॉन टर्मिनेटिंग होगा विदाउट परफॉर्मिंग डिवीजन। डिवीजन किए बिना हम कैसे बता सकते हैं? तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, 17 बाई 8, जो ये डिनोमिनेटर है 8, इसको हम प्राइम फैक्टर्स की फॉर्म में, प्राइम नंबर्स की फॉर्म में लिखेंगे। तो 8 को हम लिख सकते हैं two into two into two, that is 17 by two raise to power 3। तो डिनोमिनेटर जो है वो 2 की पावर में आ रहा है, तो हम कह देंगे कि ये एक टर्मिनेटिंग फ्रैक्शन है। उसके बाद अगर यहाँ पर होता लेट इट बी 9, तो यहाँ पर ये क्या है, 3 इंटू 3, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं 3 स्क्वायर। अब जो डिनोमिनेटर है वो 3 की पावर में है, तो ये एक टर्मिनेटिंग एक्सपेंशन नहीं है। उसके बाद अगर यहाँ पर है 17 बाई 25, डिनोमिनेटर जो है that is 25, then we can write it as 5 into 5 that is 5 square. तो अगर 5 में है डिनोमिनेटर तो दैट मीन्स ये एक टर्मिनेटिंग है। और अगर यहाँ पर डिनोमिनेटर हो 100, 100 का मतलब यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, 10 into 10 that is 2 into 5, 2 into 5। अब यहाँ पर डिनोमिनेटर क्या बन गया, 2 स्क्वायर इंटू 5 स्क्वायर। अब जो डिनोमिनेटर है उसमें 2 की पावर भी है और 5 की पावर भी है, तो ये भी एक टर्मिनेटिंग डेसिमल ही है। जब भी डिनोमिनेटर 2 की पावर में होगा या 5 की पावर में होगा या दोनों ही चीज़ें होंगी, दैट इज़ अगर p बाई q है हमारा फ्रैक्शन और q जो है वो है 2 की पावर m एंड 5 की power n, where these are positive integers, तो जब भी कुछ ऐसा है 2 की पावर और 5 की पावर में डिनोमिनेटर, तो हम कह देंगे कि ये टर्मिनेटिंग है, अदरवाइज ये नॉन टर्मिनेटिंग है। अगर इनके अलावा कुछ भी आ जाता है, जैसे कि यहाँ पर 9 था तो 3 की पावर बनी, तो अगर 3 की पावर बनी तो हम कह देंगे कि ये एक नॉन टर्मिनेटिंग है। वैसे ही अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ 17 बाई 75, तो ये क्या होगा, इसको हम लिख सकते हैं 75 को 25 into 3, that is 5 square into 3। अब 5 की पावर तो है, लेकिन साथ में एक्स्ट्रा क्या आ गया, 3, जो हमें नहीं चाहिए था, तो दैट मीन्स ये क्या बन गया, नॉन टर्मिनेटिंग। तो टर्मिनेटिंग के लिए बस आपको याद रखना है कि या तो 2 की पावर में हो उसका डिनोमिनेट, डिनोमिनेटर, या थ्री, अ, 5 की पावर में हो, या फिर दोनों ही चीज़ें हो तो भी ये टर्मिनेटिंग है। तो, अ, इसका हमारा आंसर क्या आ गया, टर्मिनेटिंग। अब हम चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट पे, that is हाँ जी, कोई भी एक फ्रैक्शनल नंबर दिया है, let it be five by seven, और हमें बताना है कि ये रैशनल नंबर है या इरैशनल नंबर है। तो रैशनल नंबर्स कौन से होते हैं? जो भी इस तरह से लिखे जाएं p by q की फॉर्म में, where q is not equals to zero and p and q are integers. जब भी ये दोनों इंटीजर्स हैं और डिनोमिनेटर इक्वल्स टू ज़ीरो नहीं है, तब हम कहते हैं कि जो भी फ्रैक्शन है वो एक रैशनल नंबर है। That is five by seven is a rational number. Irrational numbers कौन से होते हैं? जब भी कोई नंबर रूट में लिखे हों, जैसे कि root two, root three, root five, root seven, ये सारे कौन से नंबर्स हैं? ये सारे हैं इरैशनल नंबर। तो अगर क्वेश्चन में कुछ इस तरह से आ जाए कि ये नंबर्स कौन से हैं, तो हम कह देंगे कि ये इरैशनल है। और अगर कोई भी नंबर इस फॉर्म में हो, that is P by Q की फॉर्म में हो एंड डिनोमिनेटर ज़ीरो ना हो, अगर कुछ ऐसा आ गया वन बाय ज़ीरो, तो ये रैशनल नंबर नहीं है, not a rational number. क्यों? क्योंकि इसका डिनोमिनेटर ज़ीरो है और हमें डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं चाहिए होता। तो ये इरेशनल्स है, ये सारे रैशनल है। तो फाइव बाई सेवन कौन सा हो गया? रैशनल नंबर। और अगर पाई आ जाए, पाई कौन सा नंबर है? तो पाई कौन सा नंबर है? Pi is irrational number, non terminating, non repeating. तो पाई कौन सा है? Irrational number. Moving on to next. Next हम बात करेंगे नंबर्स की। अब नंबर्स जो है, अगर इवन नंबर्स की बात करें, इवन नंबर्स कौन से होते हैं? जो टू के मल्टीपल हों, जैसे कि two, four, six, eight, ten, twelve and so on. जो टू के टेबल पे आने वाले नंबर्स हैं उनको हम कहते हैं इवन नंबर्स। और जो इवन नहीं है वो कौन से नंबर होंगे? ऑड नंबर्स, जैसे कि one, three, five, seven, nine, eleven, thirteen, यानी कि जो हमने यहाँ पर छोड़ दिए ये टू के मल्टीपल्स हमने लिखे वो इवन थे, और जो टू के मल्टीपल्स नहीं है, जो उनको जो नंबर्स रह गए उनको हम कह देंगे कि ये सारे कौन से नंबर्स हैं? ऑड नंबर्स। अब प्राइम नंबर्स की बात करें तो प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं? ऐसे नंबर्स जो सिर्फ अपने आप के टेबल में ही आते हैं, किसी और के टेबल में नहीं आते, जैसे कि two, three, five, seven, eleven, thirteen, इसी तरह से और बहुत सारे नंबर्स हम लिख सकते हैं जो सिर्फ अपने ही टेबल में आते हैं। टू सिर्फ अपने ही टेबल में आता है, थ्री सिर्फ अपने ही टेबल में आता है, किसी और के टेबल में ये नंबर्स नहीं आते। और कॉम्पोजिट नंबर्स कौन से होते हैं? जो प्राइम नंबर्स नहीं होते, जो प्राइम नहीं है वो कौन से हैं? कॉम्पोजिट। जैसे कि फोर, फोर जो है वो अपने आप के टेबल में भी आता है और टू के टेबल में भी आता है। जैसे कि सिक्स, सिक्स अपने टेबल में भी आता है, टू के टेबल में भी आता है, थ्री के टेबल में भी आता है। अगर हम नेक्स्ट नंबर लिखें एट, तो एट क्या है? One into eight is eight, and two into four is eight, तो ये दोनों में आ गया, ठीक है। तो इसीलिए ये कौन सा है? कॉम्पोजिट नंबर। नाइन भी कॉम्पोजिट है, टेन भी कॉम्पोजिट है। इसी तरह से जो अपने आप के टेबल के साथ साथ किसी और के टेबल में भी आते हैं वो नंबर्स कौन से हैं? कॉम्पोजिट नंबर्स। तो ये तो हो गई नंबर्स की इंफॉर्मेशन। तो कोई भी नंबर अगर एमसीक्यू में आता है तो आप इजीली बता सकते हैं कि ये इवन नंबर है या ऑड नंबर है। एक चीज़ और, अगर मैं लिख दूँ टू एन, तो टू एन कौन सा नंबर होगा? Two n is even number, two n is even number, क्योंकि n अगर हम कोई भी नंबर लेते हैं उसको टू से मल्टीप्लाई करें, अगर n zero है, two into zero is zero, two into one is two, two into two is four, two into three is six, सारे टू के मल्टीपल्स आ रहे हैं, तो that means to N जब भी लिखा हो वो कौन से नंबर्स हैं? इवन नंबर्स। लेकिन अगर मैं लिख दूँ टू एन प्लस वन, तो ये कौन से नंबर्स हो गए? ऑड नंबर्स। क्यों? क्योंकि n को अगर जीरो डालेंगे, two into zero zero, zero plus one is one, तो वन कौन सा है? ऑड नंबर। अगर टू डालेंगे, two into two four, four plus one five, यानी कि अगर टू एन इवन है तो किसी भी इवन नंबर में आप एक ऐड कर दीजिए, वो कौन सा बन जाएगा? ऑड नंबर। टू में एक ऐड किया थ्री, थ्री क्या है? ऑड। फोर में एक ऐड किया फाइव, फाइव क्या है? ऑड। इसी तरह से इवन में जब भी वन प्लस कर देंगे तो वो कौन सा नंबर बन जाएगा? ऑड नंबर। तो जनरली इवन नंबर को हम रिप्रेजेंट करते हैं टू एन से और ऑड नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं हम टू एन प्लस वन से। इसी तरह से अगर आ गया सिक्स एन, तो सिक्स एन कौन सा नंबर होगा? Six n will be even number, क्योंकि सिक्स जो है वो खुद एक इवन नंबर है। जब वो वन से मल्टीप्लाई होगा तो वो सिक्स बन जाएगा जो कि इवन है। जब वो टू से मल्टीप्लाई होगा तो वो ट्वेल्व बन जाएगा, वो भी एक इवन है। थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो वो एटीन बन जाएगा, that is also even. ठीक है जी। तो सिक्स एन प्लस वन अगर हो गया तो वो हो गया हमारा ऑड नंबर। इसी तरह से जो मल्टीपल्स ऑफ सिक्स के हैं, एट के हैं, टू के हैं, फोर के हैं, वो इवन होंगे, और अगर प्लस वन डाल देंगे तो वो ऑड नंबर्स बन जाएंगे। तो ये हो गई हमारी नंबर्स की इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट है एलसीएम। अब अगर हमें आता है एलसीएम फाइंड करना, तो क्वेश्चन है LCM of six and nine, six और नाइन का एलसीएम फाइंड करना है। तो एलसीएम कैसे, हमने लोअर क्लासेस में भी सीखा है कि हम एलसीएम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से निकालते हैं। एक और वे है, हम यहाँ पर करते हैं सिक्स के हम लिखेंगे फैक्टर्स, प्राइम फैक्टर्स लिखेंगे इसको two into three, two into three is six, और नाइन को हम लिख देंगे थ्री इंटू थ्री। उसके बाद LCM of six and nine. इसके लिए अब हम क्या करेंगे, दोनों में जितने भी प्राइम नंबर्स आ रहे हैं हम वो लिख लेंगे। प्राइम कौन कौन सा है, एक तो टू है, एक थ्री है। मल्टीप्लाई के साइन के साथ जितने भी प्राइम हमें दिख रहे हैं, एक मुझे टू दिख रहा है दोनों में और एक थ्री, वो हमने लिख लिया। अब हाईएस्ट पावर लिखनी है, यहाँ पर देखिए टू की पावर वन है, थ्री की पावर वन है, यहाँ पर थ्री की पावर टू है, थ्री टू टाइम्स है तो थ्री की पावर टू है। अब टू की हाईएस्ट पावर क्या दिख रही है हमें, वन, क्योंकि टू की और कोई पावर है ही नहीं। और थ्री की हाईएस्ट पावर क्या दिख रही है, यहाँ पर थ्री की पावर वन है, थ्री की पावर टू है, तो हाईएस्ट पावर कौन सी हो गई, टू, वो हमने लिख देना है। तो हमारा आंसर क्या आएगा, two into three into three, that is eighteen, nine into two eighteen. तो सिक्स और नाइन का एलसीएम आ गया हमारे पास एटीन। इसी तरह से हम एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अगर हमें सिक्स और ट्वेंटी का एलसीएम फाइंड करना है तो सिक्स को तो हम लिख लेंगे टू इंटू थ्री, ट्वेंटी को हम लिखेंगे टू इंटू टेन होता है तो हम लिख देंगे two into two into five, four into five twenty. अब यहाँ पर क्या है, टू की पावर वन, थ्री की पावर वन, यहाँ पर क्या है, टू की पावर टू और फाइव की power one. Now LCM of six and twenty. अब एलसीएम के लिए क्या चाहिए, जितने भी हमारे पास प्राइम फैक्टर्स हैं हम वो लिख लेते हैं। एक तो टू है, एक थ्री है और एक फाइव है, दोनों में से ही देखना है हमें, टू भी नज़र आ रहा है, थ्री भी नज़र आ रहा है और फाइव भी। अब देखनी है इनकी पावर्स। टू की हाईएस्ट पावर कौन सी है, देखिए टू की पावर यहाँ पर वन है, टू की पावर टू है, तो हाईएस्ट पावर हो गई हमारे पास टू। थ्री की हाईएस्ट पावर क्या है, वन, और फाइव की हाईएस्ट पावर क्या है, वन। तो हमारा आंसर क्या आएगा, four into three twelve, twelve five ज़ा sixty. That means LCM of six and twenty is sixty. तो हमने क्या किया, जितने भी हमें कॉमन, जितने भी हमें प्राइम नंबर्स नज़र आ रहे थे वो हमने लिख दिए और फिर हमने उनकी हाईएस्ट पावर लिखी। हाईएस्ट पावर याद रखना है आपने। And then we got the answer. Moving on to next, ये तो हो गया एलसीएम। अब हम बात करेंगे एचसीएफ की। तो एचसीएफ कैसे फाइंड करेंगे? एचसीएफ के लिए हम क्या करेंगे, 15 और मान लीजिए क्वेश्चन है 15 और 25 का एचसीएफ फाइंड करना है और ये हमारे पास फोर ऑप्शंस हैं। तो पहले तो 15 को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री इंटू फाइव। उसके बाद 25 को हम क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू फाइव। अब है एचसीएफ of 15 and 25। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें हम देखेंगे कॉमन, दोनों में जो भी कॉमन है। कॉमन क्या है हमारे पास 5। पहले तो इसको लिख लेते हैं, 3 की पावर 1, 5 की पावर 1, ये है 5 की पावर 2। अब कॉमन क्या है हमारे पास 5। कॉमन लिखने के बाद इसमें हम स्मॉलेस्ट लीस्ट पावर देखेंगे। एलसीएम में हम हाईएस्ट पावर देखते हैं, एचसीएफ में हम स्मॉलेस्ट पावर देखेंगे। तो 5 की स्मॉलेस्ट पावर क्या है, यहाँ पर 1 है, यहाँ पर 2 है, तो स्मॉलेस्ट क्या आ गया हमारे पास 1। तो that means HCF क्या आ गया 5। एलसीएम में हमने हाईएस्ट पावर देखनी है, एचसीएफ में हमने स्मॉलेस्ट पावर देखनी है। एलसीएम में हमने जितने भी प्राइम नंबर्स हैं सारे लिखने हैं और एचसीएफ में हमने सिर्फ कॉमन वाले ही लिखने हैं। दोनों में जो कॉमन है, जो दोनों में आ रहा है, जैसे अब 3 यहाँ नहीं है, इस केस में 3 नहीं है तो हमने 3 लिखा ही नहीं। 5 दोनों में था तो 5 लिख लिया और 5 की जो भी लीस्ट पावर थी वो हमने लिख ली। इसमें हमने देखनी है लीस्ट पावर, उसमें हाईएस्ट थी, इसमें लीस्ट पावर। तो ये आ गया HCF of two numbers. Now next one is, okay, next is Euclid's division lemma. अब यूक्लिड डिवीजन लेमा क्या है? Euclid's division lemma is A is equals to BQ plus R, where R is greater than equals to 0 and less than B. इसका मतलब क्या है? जब भी हम कोई भी टू नंबर्स, मान लीजिए 25 को हम 4 से डिवाइड कर रहे हैं, तो 4 6 ज़ा 24, रिमाइंडर आया 1। अब यहाँ पर हम इसको कैसे लिख सकते हैं? 25 is equals to 4 into 6 plus 1। ये होता है डिविडेंड, ये होता है जिससे हम डिवाइड करते हैं, ये होता है डिवाइज़र। जिसको डिवाइड करते हैं वो है डिविडेंड, जिससे डिवाइड करते हैं वो है डिवाइज़र। जो हमारा यहाँ पर आंसर आता है वो होता है कोशेंट, एंड जो यहाँ पर बचता है उसको हम कहते हैं रिमाइंडर। तो that means dividend को लिखा जा सकता है divisor into quotient plus remainder. लेकिन ये जो रिमाइंडर है इसके बारे में एक चीज़ हमें ध्यान में रखनी है कि ये जो रिमाइंडर है ये हमेशा ही इस डिवाइज़र से छोटा होगा। जो भी रिमाइंडर आएगा वो इस डिवाइज़र से हमेशा ही कम होगा। इसीलिए जो यूक्लिड डिवीजन लेमा है वो किस तरह का है, A is equals to B Q plus R, जहाँ पर ए जो है वो डिविडेंड है, B जो है that is divisor, Q is quotient and R is remainder. R remainder है और आर जो है वो हमेशा ही इस डिवाइज़र से, बी डिवाइज़र है तो हमेशा ही डिवाइज़र से छोटा होगा, लेकिन ज़ीरो के इक्वल भी हो सकता है और ज़ीरो से ग्रेटर भी हो सकता है। अगर इसी क्वेश्चन की बात करें तो इसमें जो रिमाइंडर है that is less than four, R जो है वो क्या है, फोर से कम और ज़ीरो से बड़ा या उसके इक्वल हो सकता है। तो ये है Euclid division lemma. A is equals to B Q plus R, where R is less than B and greater than equals to 0. तो अगर इसके रिलेटेड हमारे पास क्वेश्चन आता है, लेट it be question आ गया कि A is equals to four Q plus R, ये आ गया क्वेश्चन। अब बताइए कि आर जो है उसकी वैल्यू किस तरह की होगी, तो हम सीधा ही कह देंगे कि आर की वैल्यू फोर से हमेशा ही लेस होगी और ज़ीरो से ग्रेटर होगी। ज़ीरो के इक्वल भी हो सकती है, इसीलिए इक्वालिटी का साइन लगाया है, और ज़ीरो से ग्रेटर भी हो सकती है, लेकिन फोर से हमेशा ही आर की वैल्यू जो है वो स्मॉल रहेगी, फोर से कभी भी बड़ी वैल्यू नहीं होगी। क्यों? क्योंकि हम फोर से ही तो डिवाइड कर रहे हैं, four is the divisor here, तो आर जो है फोर से हमेशा ही कम रहेगा। Moving on to next, that is Euclid's division algorithm. जब हम बहुत सारे स्टेप्स अप्लाई करते हैं उसको कहते हैं एल्गोरिदम। तो हम लेमा को बार-बार यूज़ करेंगे और स्टेप्स बनाएंगे और उस, इसलिए हम इसको बोल रहे हैं एल्गोरिदम। अब हमने एच सी एफ फाइंड करना है। अब एच सी एफ फाइंड करना हमने सीखा है, अ, एक अलग मेथड से, लेकिन अब हम यूक्लिड वाले मेथड से एच सी एफ जो है वो फाइंड करेंगे। वो क्या है, देखिए अब एच सी एफ जब हमें फाइंड करना है तो हम जो भी हमें टू नंबर्स दिए हम उन्हें डिवाइड करेंगे। 135 और 225 हमें दे रखे हैं, तो 225 मैंने यहाँ लिख दिया, 135 को डिवाइज़र बना दिया, 225 जो है वो डिविडेंड है। तो जब इसको हम डिवाइड कर रहे हैं तो इसको 1 से किया, ये आ गया 135, that is यहाँ पर आ गया 90। अब क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप जो हम लिखेंगे, फर्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा, 225 is equals to 135 into 90 into 1 plus 90। यहाँ पर क्या है, dividend is equals to divisor into quotient plus remainder. Remainder क्या आया हमारा 90। अब इसको हम आगे चलाएंगे। आगे चलाने के लिए हम फर्दर यहीं पर डिवाइड करेंगे। अब जिससे हम डिवाइड कर रहे थे वो बन गया हमारा डिविडेंड। अब 90 इंटू वन is 90 और हमारे पास आ गया 45। तो सेकेंड स्टेप क्या हो गया हमारे पास, 135 जो है वो डिविडेंड बन गया, 90 जो है वो डिवाइजर हो गया, 1 is quotient and 45 is remainder. Next step क्या होगा, 90 जो डिवाइज़र था अब वो बन गया डिविडेंड, 45 टू ज़ा 90 एंड ये हो गया हमारा फिनिश। अब हम क्या लिखेंगे लास्ट स्टेप पे, 90 is equals to 45 into two plus remainder is 0। जब रिमाइंडर 0 आ गया तो ये हमारे स्टेप्स जो है फिनिश हो जाएंगे। ये कितने भी स्टेप्स हो सकते हैं, क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। इस क्वेश्चन में हमारे ये 3 स्टेप्स में क्वेश्चन फिनिश हो गया। तो अब एच सी एफ क्या आया, H C F of 135 and 225 is, जो भी लास्ट पे हमारा डिवाइज़र बनता है वो हमारे लिए एच सी एफ होगा। So H C F here is 45। आप किसी भी मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, बट अगर ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन आता है कि यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम लगा के ही सॉल्व करना है, तो these are the steps कि हम उसको कंटिन्यूसली डिवाइड करते जाएंगे एंड जब तक वो ज़ीरो नहीं होता उसको करते जाएंगे एंड फिर उसको स्टेप बाय स्टेप लिखते जाएंगे और लास्ट पे जो हमारा डिवाइज़र होगा वही हमारे लिए हमारे आंसर का एच सी एफ है। Now moving on to next, next is any positive odd integer is of the form 6q plus 1, 6q plus 3, 6q plus 5. इसको भी यूक्लिड लेमा लगाकर सॉल्व करना है। तो अब इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए जैसे कि यूक्लिड लेमा क्या है, a is equals to bq plus r, where r is less than b greater than equals to 0। ठीक है जी। तो इसके लिए अब हम क्या करने वाले हैं, अब इस क्वेश्चन में ये 6 हमें बता रहा है कि 6 is the divisor है। अगर 6 डिवाइजर है तो a is equals to six q plus r, ये हम लिख देंगे। अब जब ये लिखा तो इससे एक चीज़ क्लियर हो गई कि r is less than 6 and greater than equals to 0। R जो है 6 से तो छोटा है और 0 से या 0 के इक्वल है या उससे ग्रेटर है। तो हम स्टेप बाय स्टेप करते हैं। सबसे पहले हम r को 0 पुट कर लेते हैं, क्योंकि r की वैल्यूज़ क्या हो सकती हैं, 0, 1, 2, 3, 4 एंड 5। 6 नहीं लेना है, 5 तक लेना है। तो जब r आ गया 0 तो a is equals to हम लिख देंगे सिक्स क्यू। अगर r को हम लेते हैं 1 तो ये आएगा six q plus one. Then r को अगर लेंगे 2 तो six q plus two, six q plus three, six q plus four and six q plus five. अब हमें क्या चेक करना है कि ऑड की बात की गई है, एनी पॉजिटिव ऑड इंटीजर, जो भी ऑड इंटीजर्स हैं वो इस तरह के होंगे। तो अब हम देखते हैं, देखिए ये 6 का मल्टीपल है, तो मैं अगर इसको 1 डालूंगी तो six into one is six, two लिखेंगे तो six into two is twelve, three लिखेंगे तो six into three is eighteen. तो ये सारे कौन से नंबर्स आ रहे हैं, इवन नंबर्स।
इवन में जब वन ऐड हो गया तो ये कौन से बन गए? ऑड नंबर्स। फिर जब इवन में टू ऐड हुआ, अगर सिक्स इंटू वन सिक्स है, सिक्स प्लस टू एट, तो वो क्या है? इवन। फिर इवन में एक और ऐड हो गया तो ये क्या बन गए? ऑड। ऑड में फिर एक और ऐड हो गया तो क्या बन गए? इवन। इवन में फिर एक और ऐड हो गया, यहाँ फोर था, फोर में एक और डल गया, क्या बन गए? फाइव। तो ये कौन से हो गए? ऑड। इसका मतलब ऑड कौन कौन से आ रहे हैं? Six q plus one, six q plus three, six q plus five. तो आ गया हमारा आंसर कि कोई भी ऑड पॉजिटिव इंटीजर किस फॉर्म का है according to Euclid lemma, six q plus one, six q plus three, six q plus five. और अगर उन्होंने इवन पूछा होता तो हम लिख देते वो किस फॉर्म के हैं, six q, six q plus two and six q plus four. Very simple. हाँ जी, नेक्स्ट है जी, square of any positive integer is of the form three m और थ्री एम प्लस वन। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, हम पहले यूक्लिड लेमा लिखेंगे, a is equals to b q plus r, where r is less than b greater than equals to zero. हमारे इस केस में जो डिवाइज़र है वो थ्री है, यहाँ से हमने देख लेना है, तो थ्री क्यू प्लस are. तो अगर यहाँ पर डिवाइज़र थ्री है तो इसका मतलब आर थ्री से कम है और greater than equals to zero है। That means are क्या होगा, ज़ीरो भी हो सकता है, वन टू, ये हमारे आर के वैल्यूज़ हैं। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, when r is equals to zero, फिर हम लिखेंगे when r is equals to one and when r is equals to two. अब जब r zero है तो a is equals to three q plus zero, तो वो लिखने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद हम करेंगे squaring both sides, squaring both sides. जब हमने किया स्क्वायर तो यहाँ पर आ गया ए स्क्वायर, यहाँ पर आ गया थ्री क्यू का whole square, that is nine q square. लेकिन हम यहाँ पर इसको लिख देंगे three into three q square, हमने थ्री इसको अलग ले लिया और इसको हम लिख देंगे थ्री के वन। उसके बाद हमने इसको एक कांस्टेंट ले लिया, ये भी पॉजिटिव इंटीजर था और ये भी एक पॉजिटिव इंटीजर है, हमने थ्री क्यू की के, क्यू स्क्वायर की जगह पर के वन ले लिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, now a is equals to three q, r की जगह पर लिखेंगे वन, फिर से स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। जब स्क्वायरिंग करेंगे तो a square is equals to three q plus one का whole square, that is a square plus b square plus two a b. अब nine q square plus six q plus one इस तरह से लिख लेते हैं और इनमें से हम थ्री कॉमन ले लेंगे। यहाँ पर आ जाएगा three q square plus two q plus one और ये वाले ब्रैकेटेड टर्म को मैं लिख देती हूँ three k two plus one. यहाँ मैंने ब्रैकेटेड टर्म को के वन से डिनोट किया, यहाँ पर मैंने के टू से डिनोट कर दिया। नेक्स्ट हम लिखेंगे a is equals to three q plus two. Now again squaring both sides, तो a square is equals to three q plus two का होल स्क्वायर, तो a square plus b square plus two a b that is twelve q. अब हम क्या करते हैं, nine q square plus twelve q और फोर को हम लिख देते हैं थ्री प्लस वन, क्योंकि हमें थ्री कॉमन लेना है तो हम इन तीनों में से थ्री कॉमन ले लेंगे। हमारे पास आ जाएगा three q square plus four q plus one और ये वन अलग से। अब ये ब्रैकेटेड टर्म को मैं लिख दूंगी थ्री के थ्री प्लस वन। अब ये जो के वन है इसको मैं एम से भी लिख सकती हूँ और ये जो है इसको भी मैं एम लिख देती हूँ, क्योंकि ये सब एक पॉजिटिव इंटीजर्स हैं तो किसी भी अल्फ़ाबेट से हम डिनोट कर सकते हैं। और हमारे क्वेश्चन में क्या था कि square of any positive integer is of the form three m या थ्री एम प्लस वन। दो तरह के आंसर आ सकते हैं, या थ्री एम की फॉर्म में हो या थ्री एम प्लस वन की फॉर्म में हो। तो थ्री एम वाला ये रहा और थ्री एम प्लस वन, और यहाँ पर भी के थ्री को हम लिख देंगे थ्री एम प्लस वन। तो ये दोनों से हमें स्क्वायर वाला जो है क्या मिल गया, थ्री एम प्लस वन, और यहाँ से क्या मिला, थ्री एम। यहाँ पर के वन जो है इसकी जगह पे डाला, के टू इसकी जगह पे, के थ्री इसकी जगह पे, और बाद में सबको एम से डिनोट कर दिया। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व और हमारे पास पॉजिटिव इंटीजर्स इन फॉर्म्स में आ गए। तो अगर क्वेश्चन आता है कि पॉजिटिव इंटीजर इस फॉर्म में है या नहीं, तो आप चेक करके देख सकते हैं। So with this, uh, we have covered almost all the topics of chapter 1, and all the best. Thank you so much.